Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बात करेंगे mithila art की तांत्रिक शैली के बारे में। तांत्रिक शैली मधुबनी पेंटिंग्स की सबसे अलग शैली है क्योंकि इसमें धार्मिक ग्रंथों और उनके चरित्रों को चित्रित करने पर विशेष ध्यान दिया जाता है। मिथिला समाज में आज भी ज़्यादातर संस्कार और पर्व त्योहार तंत्र पर आधारित होते हैं। यही कारण है कि इन अवसरों पर बनाए जाने वाले अरिपन और भूमि चित्र ज़्यादातर तांत्रिक चित्र होते हैं। मुंडन, उपनयन, विवाह वगैरह के अवसर पर बनाए जाने वाले चित्र तांत्रिक पौराणिक प्रसंगों पर आधारित होते हैं। तांत्रिक शैली में मुख्य रूप से पंचमुख शिव, काली, अर्धनारीश्वर, महालक्ष्मी, Maha Durga, महासरस्वती, गणेश और गुरु शिष्य परंपरा पर आधारित चित्र बनाए जाते हैं। इसी तरह से नैना योगिनी मैथिली समाज और मिथिला चित्रकला की जानी मानी तांत्रिक मांत्रिक शक्ति है और कोहबर घर के चारों कोनों में इसकी उपस्थिति अनिवार्य होती है। ऐसा माना जाता है कि यह सभी संकटों से वर वधू की रक्षा करती है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो कि तांत्रिक शैली के बारे में है। फिर मिलूंगी आपसे और हम कोबर शैली के बारे में बात करेंगे। तो टिल then bye bye.